Haryana के चुनावी पन्ने रोचक तथ्यों और किस्सों से अटे पड़े हैं। जरूरत है तो इन पन्नों को खंगालने की। जब हम इन चुनावी पन्नों को खंगालते हैं तो अनेक रोचक किस्से और तथ्य हमें जानने को मिलते हैं। इसी तरीके का एक रोचक किस्सा उपचुनावों से जुड़ा हुआ है, विधानसभा के उपचुनावों से। Haryana के विधानसभा उपचुनावों का अपना एक इतिहास रहा है, लेकिन यह भी एक रोचक तथ्य है कि बहुत से ऐसे बड़े दिग्गज चेहरे रहे जिन्होंने पहली बार उपचुनाव जीतकर विधानसभा में एंट्री की। इनमें न केवल दिग्गज चेहरे शामिल हैं, बल्कि Haryana की सियासत में लाल परंपरा का जो एक अहम अंग रहे हैं चौधरी देवीलाल, चौधरी बंसीलाल और चौधरी भजनलाल, इन लाल परिवारों के भी कई सदस्य उपचुनाव जीतकर विधानसभा में पहुंचे। आज हम पॉलिटिकल फैक्ट्स सीरीज में आपको बताएंगे ऐसे कौन से दिग्गज चेहरे हैं जिन्होंने पहली बार उपचुनाव लड़ा और उपचुनाव के जरिए वो पहली बार Haryana की विधानसभा में पहुंचने में कामयाब रहे। साल 1938 ब्रिटिश हुकूमत का शासन था। उस समय देवीलाल सियासत में सक्रिय थे, वो चुनाव भी लड़ना चाहते थे। 1938 में सिरसा में उपचुनाव हुआ, लेकिन देवीलाल की उम्र छोटी थी, इसलिए उन्होंने 1938 में सिरसा विधानसभा क्षेत्र से अपने बड़े भाई साहिब राम को चुनाव लड़वाया। साहिब राम ने वो चुनाव जीता और वो विधानसभा में पहुंचे। वो पहली बार उपचुनाव के जरिए ही विधायक बने थे। इसके बाद 1970 में om prakash chautala, जो Haryana के 5 बार मुख्यमंत्री रहे हैं, उन्होंने ऐलनाबाद उपचुनाव से जीत दर्ज की और आपको बता दें कि 1970 में वो पहली बार विधायक बने और वो भी उपचुनाव जीतकर विधायक बने थे। इसी तरह से 1990 में अशोक अरोड़ा ने थानेसर से उपचुनाव जीतकर विधायक बनने में कामयाबी हासिल की। आजकल अशोक अरोड़ा कांग्रेस में सक्रिय हैं, पहले वो इनेलो में सक्रिय थे। थानेसर से वो 1990 में जनता दल की टिकट पर विधायक बने थे और वो भी उन चंद विधायकों में शुमार हैं जिन्होंने उपचुनाव जीतकर पहली बार विधायक बनने में सफलता हासिल की थी। इसी तरह से साल 1993 में भजन लाल के बड़े बेटे चंद्रमोहन ने कालका सीट से उपचुनाव जीता और उपचुनाव जीतकर वो भी पहली बार विधानसभा में पहुंचे। हालांकि उसके बाद उन्होंने कालका से 3 विधानसभा चुनाव 1996, 2000 और 2005 में जीते, लेकिन उपचुनाव जीतकर पहली बार वो विधायक बने थे। इसी तरह से साल 2005 में किरण चौधरी ने तोशाम विधानसभा सीट से उपचुनाव जीतकर पहली बार विधायक बनने में कामयाबी हासिल की थी। उसी दौरान 2005 में ही यह चुनाव जून 2005 में हुआ था।
हिसार सीट से सावित्री जिंदल ने, जो जिंदल घराने की एक बड़ी पारिवारिक सदस्य हैं, उन्होंने उपचुनाव जीतकर पहली बार विधायक बनने में सफलता हासिल की थी। आपको तुशाम और हिसार के उस उपचुनाव की एक दिलचस्प कहानी भी हम इसमें बता देते हैं। किरण चौधरी ने तुशाम के उपचुनाव में, जो जून 2005 में हुआ था, क्योंकि उनके पति की जो है 2005 में एक विमान हादसे में मौत हो गई थी। किरण चौधरी ने उस उपचुनाव में सहानुभूति की इतनी लहर थी तुशाम की जनता की कि उनको निन्यानवे पॉइंट सैंतीस फीसदी वोट मिले थे और उनके प्रतिद्वंदी निर्दलीय उम्मीदवार मंगल सिंह को महज 338 वोट मिले थे। आज भी सबसे अधिक मत प्रतिशत हासिल करने का रिकॉर्ड किरण चौधरी के नाम है। इसी तरह से हिसार सीट से उपचुनाव की नौबत तब आई थी क्योंकि सुरेंद्र सिंह के साथ ओम प्रकाश जिंदल, जो सावित्री जिंदल के पति थे, उनकी भी विमान हादसे में मौत हो गई थी। वहां भी सहानुभूति लहर का फैक्टर इतना जबरदस्त चला कि सावित्री जिंदल ने छियानवे फीसदी वोट हासिल किए। तो इस तरीके से सावित्री जिंदल और किरण चौधरी भी ऐसी बड़ी महिला नेत्री हैं जिन्होंने सीधे उपचुनाव जीतकर विधानसभा में एंट्री की। इससे पहले साल 2000 में एक और लाल परिवार के बड़े चेहरे ने विधानसभा में एंट्री की उपचुनाव जीतकर। यह उपचुनाव था रोड़ी का विधानसभा, यह उपचुनाव था रोड़ी विधानसभा क्षेत्र का। om prakash chautala ने रोड़ी सीट से त्यागपत्र दे दिया था क्योंकि वो नरवाना से भी विधायक थे, दो सीटें नहीं रख सकते थे, वो मुख्यमंत्री भी बन गए थे, इसलिए उन्होंने वहां से त्यागपत्र दे दिया और उनके छोटे बेटे अभय सिंह chautala ने रोड़ी का विधानसभा उपचुनाव लड़ा। उस उपचुनाव में भी अभय सिंह chautala को जबरदस्त समर्थन मिला और उन्होंने करीब पिचानवे फीसदी वोट हासिल करते हुए जीत दर्ज की और लाल परिवार के यह भी एक तीसरे ऐसे सदस्य रहे जिन्होंने उपचुनाव के जरिए पहली बार विधायक बनने का सफर तय किया। इसी प्रकार से लाल परिवार के एक और सदस्य कुलदीप बिश्नोई ने उन्नीस सौ अठानवे में आदमपुर से उपचुनाव में जीत दर्ज की। भजन लाल के छोटे बेटे कुलदीप बिश्नोई ने भी उपचुनाव में ही जीत दर्ज कर विधानसभा में एंट्री की। इतना ही नहीं, क्योंकि साल 2011 में भी आदमपुर का उपचुनाव हुआ था। इस आदमपुर उपचुनाव की नौबत इसलिए आई थी क्योंकि हिसार सीट से भजन लाल सांसद थे, 2011 में उनकी मौत हो जाती है और अक्टूबर 2011 में कुलदीप बिश्नोई जो हैं वो हिसार से सांसद बनते हैं। सांसद बनने से पहले वो आदमपुर से त्यागपत्र दे देते हैं और आदमपुर में उपचुनाव होता है। उस उपचुनाव में कुलदीप बिश्नोई की पत्नी रेणुका चौधरी ने जीत दर्ज की और वो भी उपचुनाव जीत कर पहली बार विधायक बनने में कामयाब रही। इसी तरह से साल 2003 में फतेहाबाद से विधायक लीला कृष्ण की मौत के बाद वहां पर उपचुनाव हुआ। उस उपचुनाव में स्वतंत्र बाला चौधरी, जो लीला कृष्ण चौधरी की पुत्रवधू हैं, उन्होंने जीत दर्ज की और वो भी उपचुनाव के जरिए विधानसभा में पहुंची। अभी कुछ समय पहले ही जनवरी 2019 में जींद का उपचुनाव हुआ था। जींद के उपचुनाव में दिग्गज चेहरे मैदान में थे। जींद के उपचुनाव की नौबत इसलिए आई थी क्योंकि वहां के एमएलए डॉक्टर हरिचंद मिड्डा का निधन हो गया था और इसके बाद जनवरी 2019 में वहां पर उपचुनाव होता है। उस उपचुनाव में हरिचंद मिड्डा के बेटे डॉक्टर कृष्ण मिड्डा ने जीत हासिल की। उन्होंने जजपा के दिग्विजय सिंह chautala को हराया था। इसी प्रकार से अभी कुछ महीने पहले ही नवंबर 2020 में बड़ौदा में बाई इलेक्शन हुआ और उस उपचुनाव में इंदु राज नरवाल जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के योगेश्वर दत्त को पराजित कर पहली बार विधायक बनने का सफ़र तय किया। तो आप देख सकते हैं कि haryana की राजनीति में ऐसे बहुत से मौके आए जब नए लोगों ने उपचुनाव जीता और बहुत से बड़े दिग्गज चेहरों ने भी उपचुनाव के जरिए ही सियासत में एंट्री की और विधायक बनने में कामयाबी हासिल की। इनमें जहां om prakash chautala के बेटे अभय सिंह chautala का नाम शुमार है, तो भजन लाल के बेटे कुलदीप बिश्नोई, चंद्रमोहन बिश्नोई और उनकी पुत्रवधू रेणुका बिश्नोई का भी नाम शामिल है। इसी तरह से जिंदल घराने से सावित्री जिंदल, तो बंसीलाल की पुत्रवधू किरण चौधरी का भी नाम शामिल है। पॉलिटिकल फैक्ट सीरीज में हम आपको haryana के सियासी किस्सों और तथ्यों के बारे में इसी तरह की रोचक जानकारी देखते रहेंगे। देखते रहिए Republic Haryana.